नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे Innoventry Software में एक नई कंपनी या अपने खातों की किताबें कैसे बनाई जाएं। और यह भी समझेंगे कि कंपनी से संबंधित सभी जानकारी को कैसे डाला जाए। जैसे ही हम सॉफ्टवेयर ओपन करते हैं, हमें एक डायलॉग बॉक्स मिलता है कंपनी लिस्ट के नाम से। इस डायलॉग बॉक्स के दाईं ओर हमें मिलता है एक नई कंपनी बनाने के लिए विकल्प। जैसे ही हम क्रिएट न्यू कंपनी बटन पर क्लिक करते हैं, हमें एक नई कंपनी बनाने का डायलॉग बॉक्स मिलता है, जिसमें पीले रंग की बैकग्राउंड के साथ एक टेक्स्ट बॉक्स होता है, जिसमें डेटाबेस का नाम पूछते हैं। कृपया ध्यान दें कि इस सॉफ्टवेयर में पीले बैकग्राउंड वाले सभी टेक्स्ट फील्ड अनिवार्य हैं। यहाँ हम अपनी पसंद के अनुसार डेटाबेस का नाम दर्ज कर सकते हैं, उदाहरण के लिए फैशन वर्ल्ड। फिर हमें डायलॉग बॉक्स के नीचे की तरफ दिए गए नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना होगा, जिसके बाद कंपनी के बारे में विभिन्न जानकारी मांगते हुए एक डायलॉग बॉक्स दिखाई देता है। इसमें हमें कंपनी का नाम, प्रिंट नाम, बुक्स फ्रॉम यानी वित्तीय वर्ष और अन्य जानकारी जैसे कि पता, कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन, वेब लिंक, GSTIN, PAN और लाइसेंस संख्या, एक्सपायरी डेट डालने की सुविधा दी गई है। यहाँ नाम और प्रिंट नाम जरूरी है और अन्य विवरण उपयोगकर्ता के जरूरत के अनुसार डाला जा सकता है। यहाँ हम नाम डालेंगे जैसे कि फैशन वर्ल्ड। प्रिंट नाम ऑटोमेटिकली कॉपी हो जाता है, हालांकि इसे यूजर अपने हिसाब से बदल भी सकता है। बाकी की जानकारी भी हम यहाँ डाल सकते हैं, जैसे कि एड्रेस, प्लाट नंबर 28, सरिता विहार, सिटी, पुणे। यहाँ स्टेट को सावधानी से चुना जाना चाहिए क्योंकि इसे बाद में बदला नहीं जा सकता है। यदि व्यवसाय जीएसटी के तहत रजिस्टर्ड है तो जीएसटीएन को यहाँ डाला जाना चाहिए, क्योंकि बिक्री और खरीद ट्रांसैक्शंस में टैक्स की गणना यहाँ सेलेक्ट किए गए स्टेट और यहाँ दिए गए जीएसटी टाइप पर आधारित होगी। इसके बाद हमें डायलॉग बॉक्स के नीचे की तरफ फिनिश बटन पर क्लिक करना होगा।
जैसे ही हम इसे क्लिक करते हैं, नई कंपनी की जानकारी डिस्प्ले होती है, जिसमें कंपनी का नाम और आईडी, लॉगिन क्रेडेंशियल्स यानी यूजर आईडी और पासवर्ड को प्रदर्शित करने वाली इंफॉर्मेशन पॉपअप दिखता है। कृपया ध्यान दें कि डिफ़ॉल्ट रूप से यूजर आईडी और पासवर्ड एडमिन और एडमिन है। इसके बाद ओके बटन पर क्लिक करें और नई कंपनी तैयार हो गई है। धन्यवाद।